Friends, welcome to Knowledge Academy. कैसे हैं आप सभी? सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामय की कामना करते हुए आज का टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। इसमें हम देखेंगे कि बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र के संबंध में कौन-कौन से स्पेसिफिक क्वेश्चंस हैं जो एग्जामिनेशंस में पूछे जा सकते हैं, चाहे वे आपके CTET से संबंधित एग्ज़ाम हो या जो एजुकेशन से रिलेटेड है एग्जामिनेशंस वो क्यों ना हो। But first of all I would like to say that please like, subscribe, share and motivate channel for new updates. It will be beneficial for you. You are most welcome for your suggestions and comments for teaching learning perspective. बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र के संबंध में जनरली जो क्वेश्चंस हैं वो एजुकेशनल साइकोलॉजी से संबंधित होते हैं तथा इससे संबंधित क्वेश्चंस आ जाते हैं। जो आपका एजुकेशनल साइकोलॉजी का पेपर है उसके काफ़ी टॉपिक इसमें कवर किए जाते हैं। अतः आपका जो अध्ययन का क्राइटेरिया है वो विकसित होना चाहिए या ये कहें कि उसमें गहनता अवश्य होनी चाहिए। अतः इसी संदर्भ में हम कुछ क्वेश्चंस लेंगे तथा उनके स्पेसिफिक आंसर से आपको अवगत कराएँगे। इसमें पहला क्वेश्चन है कि मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह किसने कहा है? तो निश्चित ही इसमें फोर ऑप्शंस हैं, स्किनर, मैकडूगल, वुडवर्थ एवं पियाजे। आप अनुमान लगाइए तो जो सही आंसर है वह स्किनर है। नेक्स्ट क्वेश्चन विकास से संबंधित है। इसमें पूछा गया है या ये कहें कि विकास के प्रत्यय के संबंध में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यय विकास से संबंधित नहीं है। तो इसमें फोर ऑप्शंस हैं, विकास आंतरिक होता है, विकास एक निश्चित क्रम होता है, विकास का सटीक मापन असंभव है, विकास कुछ समय के बाद रुक जाता है। तो इसमें जो सही आंसर है वह ये है कि विकास कुछ समय के पश्चात रुक जाता है। आपको ध्यान होगा या आप यदि Knowledge Academy के चैनल पर जाएंगे तो देखेंगे कि अभिवृद्धि एवं विकास के संबंध में वीडियोस बनाए हैं। आप अपने कंसेप्ट को क्लियर करना चाहें तो उन्हें अवश्य देखें, जिसमें डिफरेंसेस बताए गए हैं कि what is the difference between development and growth. इसी तरह से जो अगला क्वेश्चन है वह संवेगों के तूफान एवं परेशानी का काल विकास की कौन सी अवस्था कही जाती है। आप ध्यान रखिए कि संवेगों के तूफान एवं परेशानी का जो समय है वो किस अवस्था के अंतर्गत मनोवैज्ञानिकों ने बताया है। तो जनरली फोर ऑप्शंस दिए जाते हैं, किशोरावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था एवं प्रौढ़ावस्था। तो निश्चित ही यह समय किशोरावस्था को कहा जाता है या ये कहें कि किशोरावस्था के अंतर्गत ही संवेगों का तूफान आता है एवं परेशानी का काल कहा जाता है। इसी तरह से जो अगला प्रश्न है वह बालिकाओं से संबंधित है कि बालिकाएं भाषा भाषा विकास में बालकों से किस अवस्था में आगे रहती हैं। तो इसमें फोर ऑप्शंस हैं, किशोरावस्था, बाल्यावस्था, शैशवावस्था या प्रत्येक अवस्था। तो जनरली ऐसा मनोवैज्ञानिकों ने माना है कि जो गर्ल चाइल्ड है या बालिकाएँ हैं, वो बालकों से जनरली प्रत्येक अवस्था में या प्रत्येक स्टेज में आगे रहती हैं। अतः इसका जो सही आंसर है वह डी है, क्योंकि बालिकाएँ किशोरावस्था, बाल्यावस्था एवं शैशवावस्था में बालकों से आगे पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि वंशानुक्रम से संबंधित है। इसमें एकदम विपरीत गुणों वाली संतान उत्पन्न होना वंशानुक्रम का कौन सा सिद्धांत कहलाता है? एकदम विपरीत गुणों वाली संतान उत्पन्न होना वंशानुक्रम का कौन सा सिद्धांत है? अतः जो सही आंसर है वह प्रत्यागमन का सिद्धांत है, क्योंकि शेष तीन में ये नहीं पाया जाता है। अतः जो प्रत्यागमन का सिद्धांत है वह सही है। निरंतरता के सिद्धांत में, संयोग के सिद्धांत में, समानता के सिद्धांत में वंशानुक्रम का ये गुण नहीं पा जा, पाया जाता है। वरन प्रत्यागमन का जो सिद्धांत है वह सही उत्तर है। अगला जो प्रश्न है वह कि विद्यालय वातावरण में निम्नलिखित में से किसका बुद्धि पर सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है? विद्यालय वातावरण में निम्नलिखित में से किसका बुद्धि पर सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है? तो जो सही आंसर है वह पाठ्यक्रम है, क्योंकि विद्यालयी पाठ्यक्रम के अंतर्गत अनुशासन, पाठ्यक्रम क्रियाएँ, वंशानुक्रम इत्यादि का इतना अधिक प्रभाव बुद्धि पर नहीं पड़ता है जितना कि करिकुलम का प्रभाव पड़ता है। अतः यह आंसर सही है। अगला जो क्वेश्चन है वह प्रीवियस नॉलेज से संबंधित है कि छात्रों को नवीन पाठ्य वस्तु सिखाने में सर्वप्रथम आप क्या करेंगे? यदि आपको बालक को किसी नए मैटर से इंट्रोड्यूस कराना है तो आप उसको किस तरह से सिखाएँगे? कहीं ना कहीं यह जो टॉपिक है वह आपकी पाठ्य योजना से भी संबंधित है। तो इसमें फोर ऑप्शंस हैं कि सीखने के नियम बताएँगे, नवीन उदाहरण देंगे, छात्रों के पूर्व ज्ञान के स्तर को देखेंगे तथा नवीन विधियों का प्रयोग करेंगे। तो नेचुरल है, इसमें जो प्रीवियस नॉलेज का फैक्टर है वह इम्पॉर्टेंट है। अतः इसका जो सही आंसर है वह सी है कि छात्रों के पूर्व ज्ञान स्तर को पहचानेंगे। इसी तरह से जो अगला प्रश्न है वो सीखने के नियमों से संबंधित है, यानी अधिगम के जो नियम हैं उनसे रिलेटेड है कि वुडवर्थ के सीखने के मुख्य नियमों में किस नियम को मानसिक तैयारी का नियम कहा जाता है। अतः इसका जो सही आंसर है वह तत्परता का नियम है। इसी तरह से आगे प्रश्न के संबंध में यदि देखें तो व्यक्तिगत शिक्षण में निम्नलिखित में से कौन सी विधि काम में नहीं आती है? तो सामूहिक शिक्षण पद्धति व्यक्तिगत शिक्षण में काम नहीं आती है, जबकि जो डाल्टन पद्धति है, प्रोजेक्ट मेथड है, कॉन्डक्ट मेथड है, ये सभी सामूहिक शिक्षण पद्धति के अंतर्गत हैं, किंतु व्यक्तिगत शिक्षण में सामूहिक शिक्षण पद्धति काम में नहीं आती है। अतः इसका जो सही आंसर है वह सामूहिक शिक्षण पद्धति है। इसी तरह से अंतर्दृष्टि कैसे आती है? तो अंतर्दृष्टि कैसे डेवलप होगी इनसाइट, इसके लिए जो सही आंसर है वह आकस्मिक है, यानी ए है। अंतर्दृष्टि है वह धीरे धीरे अनिश्चित या एकदम से विकसित नहीं होती है, वरन अचानक विकसित होती है। इसी तरह से जो अगला प्रश्न है वह सीखने पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ता है? तो सीखने पर यानी अधिगम पर सबसे अधिक प्रभाव मनोवैज्ञानिकों ने ऐसा माना है अभिप्रेरणा यानी मोटिवेशन का पड़ता है, क्योंकि मोटिवेशन का जो फैक्टर है वह लर्निंग के लिए इम्पोर्टेंट माना गया है।
इसमें भी मोटिवेशन के दो प्रकार माने गए हैं, जिनमें आंतरिक अभिप्रेरणा तथा बाह्य अभिप्रेरणा। अगला क्वेश्चन है, वह जीन पियाजे से संबंधित है कि पियाजे के मूर्त संक्रियाओं का स्तर किस अवधि में होता है। तो इसमें फोर ऑप्शंस हैं, लेकिन जो करेक्ट आंसर है वह सात वर्ष से ग्यारह वर्ष तक माना गया है। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि आपकी कक्षा के कुछ छात्र असामाजिक व्यवहार का प्रदर्शन करते हैं तो आप क्या करेंगे? आपके सामने फोर फोर ऑप्शंस हैं, उनमें आप भाषण देंगे, दंड देंगे, उनकी गलती बताएँगे या असामाजिक व्यवहार का कारण पता करेंगे, क्योंकि आप जानना चाहेंगे कि बालक ऐसा असामाजिक व्यवहार क्यों कर रहा है। अतः इसका जो सही आंसर है वह डी है। अगला क्वेश्चन, पिछड़े बालक की विशेषता नहीं है। पिछड़े बालक की क्या विशेषता नहीं है? तो इसमें डी करेक्ट आंसर है, अमूर्त चिंतन करना। यानी जो पिछड़ा बालक है उसमें जो तीन विशेषताएँ हैं वो पाई जाती हैं कि वह तनावग्रस्त होता है, उसमें समायोजन की शक्ति नहीं होती है, या ये कहें कि कक्षा समायोजन में वह असफल होता है, उसमें इंटरेस्ट की कमी होती है, लेकिन वह अमूर्त चिंतन नहीं करता है। अतः इसका जो सही आंसर है वह डी है कि बालक अमूर्त चिंतन करना। नेक्स्ट है, मूल्यांकन को मापने की क्या विधि है? तो इसमें दो विधियाँ बताई गई हैं, गुणात्मक तथा परिमाणात्मक। इसके संबंध में भी मैंने पहले वीडियोस बनाए हैं, आप अपने कंसेप्ट को क्लियर करना चाहें तो अवश्य देखें। इसमें जो क्वेश्चन है उसका सही आंसर सी है, क्योंकि दोनों ही विधियों को मूल्यांकन की विधियाँ माना गया है, चाहे वो गुणात्मक विधि हो या परिमाणात्मक। अगला क्वेश्चन क्रिएटिविटी से संबंधित है कि सृजनात्मकता क्या है, या सृजनात्मकता है उसकी एक डेफिनेशन है, तो इसकी जो सही डेफिनेशन है वो ये है कि नए एवं अमूल्य विचारों का प्रतिपादन करना वास्तव में क्रिएटिविटी है, अतः इसका सही आंसर है। अगला जो प्रश्न है वह कुपोषण की स्थिति को परिभाषित करता है कि जब कोई बालक संतुलित भोजन प्राप्त नहीं कर पाता तथा अनियमित जीवन व्यतीत करता है तो इस स्थिति को क्या कहेंगे? इस स्थिति को कुपोषण की स्थिति कहेंगे। अतः जो सही आंसर है वह सी है। इसी तरह से अगला जो क्वेश्चन है वह चाइल्ड साइकोलॉजी या अपराधी बालक से संबंधित है कि अपराधी बालक होता है, तो उसमें फोर क्वेश्चन फोर ऑप्शंस हैं। उसमें जो बालक असामाजिक कार्य करता है यह सही आंसर है। अतः अपराधी बालक की विशेषता है, विशेषता ये है कि वह असामाजिक आचरण करता है। आई होप आपका कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। That's all for today. Please take care of yourself. Thank you.